हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं एक नई एक्टिविटी की वीडियो लेके आई हूँ। ये वेस्ट मटेरियल से बहुत अच्छी चीज़ बनेगी, बच्चों के काम आने वाली। तो वीडियो को पूरी देखें, पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। तो ये दोस्तों आपने हमारे कलर देखे ही हैं कैसे फैले पड़े हैं, बहुत सारे कलर हैं ये। और बच्चे इनको जब भी यूज करते तो ऐसे फैला देते। तो आज हम एक वेस्ट मटेरियल से किट बनाएंगे। ये डब्बा है, मिठाई का डब्बा है, ये मिठाई आई थी इसमें डब्बे में। तो इससे आज हम बनाएंगे एक अच्छी सी चीज़। ये है केक का डब्बा। इन दोनों डब्बों को यूज करके और हम बहुत अच्छी चीज़ बनाएंगे। देखिए हमने डब्बे को, जो केक का डब्बा था उसके कुछ पीसेज काटे हैं और इनको चिपका लेंगे, क्योंकि ये बहुत पतला होता है केक का डब्बा। तो इसको मजबूत करने के लिए फेविक्विक से चिपका लेंगे, सॉरी फेविकोल से चिपका लेंगे इसको। और ये ऐसे ही हमने कई सारी पट्टियाँ काट के उसमें से, और ये उसमें ब्लॉक्स बनाने के लिए ना डब्बे के अंदर लगाने के लिए काट लिया। ये बड़ा गत्ता काटा है, डब्बे के साइज़ का भी और ढक्कन के साइज़ का भी, ताकि इसको मजबूती मिले डब्बे को और ये टूटे ना जल्दी। और इसके ऊपर हमने ये चढ़ाया, वॉलपेपर जैसा होता है ये, ये चढ़ाया है। आप इस पे पेंट भी कर सकते हैं और वैसा पेपर भी चढ़ा सकते हैं, ये चिपकाने वाला है। तो हमारे पास ये पड़ा था पहले से, ये आया हुआ था ऐसे ही, तो इसको यूज में लेंगे हम, वेस्ट ही था ये। तो ये देखिए इसके ऊपर चिपका देंगे ताकि ये थोड़ा सुंदर दिखे। आप इसको पेंट भी कर सकते हैं और सफ़ेद जो चार्ट होता है वो भी चढ़ा सकते हैं इसके ऊपर ला के, सफ़ेद नीला जैसा भी आपका जो मन करे वैसे कलर का कलरफुल चार्ट इस पर चढ़ा सकते हैं। तो मैं इस पर यही लगाऊंगी और इसको अच्छे से चिपका लेंगे। एक साइड का काट देंगे ताकि चिपक जाए, दूसरी साइड का इसका इस पर पलट के चिपका देंगे। देखिए ऐसे ही सारे हम तैयार कर लेंगे। पहले हमने पट्टियाँ काटी जितने हमने उसमें बॉक्स बनाने हैं और उसी हिसाब से फिर काट के और इनको चिपका के ऊपर हमने कवर कर दिया। ये हल्दीराम लिखा हुआ था इसके ऊपर, तो इस पर एक ये सफ़ेद कागज़ हम काट के चिपका देंगे। ये भी चिपकाने वाला है कागज़।
और ये सुंदर लगेगा, ये मिठाई का डब्बा नहीं दिखेगा फिर। तो इसलिए इसको अच्छा करने के लिए थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ती है दोस्तों। और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है और नई नई वीडियो डालने का मन करता है। देखिए कितना सुंदर दिख रहा है, हल्दीराम भी नहीं दिखाई दे रहा है इस पर और ये प्रीमियम लड्डू दिख रहा है, इसके ऊपर भी स्टिकर लगा देंगे बाद में। आज दोस्तों पंखा चलाया था तो गला थोड़ा सा ख़राब हो रहा है। इस पर फेविकोल लगा के और इसको अंदर लगा देंगे उसमें, डब्बे के अंदर भी और ढक्कन के अंदर भी। इससे मजबूती रहेगी, टूटेगा नहीं जल्दी डब्बा और देखने में भी सुंदर लगेगा। इसे डाल देंगे इसमें डब्बे के अंदर, ये फिक्स हो जाएगा। ऐसे ही दूसरे ढक्कन में भी डाल देंगे हम इसका। और ये सारे हमने तैयार कर लिए हैं, इनको अब इसके अंदर लगाएँगे पार्टीशन के हिसाब से कि कैसे कैसे पार्टीशन करने हैं इसके। फेविकोल की मदद से इसको चिपका लेंगे। ये हमने पहले डब्बे में निशान लगा लिए थे, ब्लैक ब्लैक आपने दिख रहा होगा, तो ये निशान लगा लिए थे कि कहाँ पे हमने पार्टीशन करना है, कलर किस किस हिसाब से इसमें डलेंगे। तो इसलिए आप भी इसको ऐसे कर ले तैयार, तो ये आसानी से हो जाएगा। और इनको लगा के सबको और थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे ताकि ये सूख जाए अच्छे से। सूखने के बाद इसमें कलर रखेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। अगर गीले में रखेंगे तो फिर ये इधर उधर गिरेंगी, इसकी बाउंड्री जो बनाई है हमने। तो ये देखिए कलर आराम से इसमें रख रखे जाएंगे और निकाले भी जाएंगे। हमने इसके छः पार्टीशन किए हैं। तो कलर तो बहुत सारे होते हैं बच्चों के, आजकल पंद्रह तरह के कलर होते हैं, उनको सेट करना और संभाल के रखना बड़ी समस्या रहती है। तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है, ना पैसा खर्च होना ना कुछ, पाँच रुपये की फेविकोल से और अगर आपके पास चार्ट नहीं है, चार्ट लगाना है तो पाँच रुपये का चार्ट दस रुपये में तैयार हो जाएगा और इतना अच्छा तैयार हो जाएगा कि बहुत दिनों तक ना टूटेगा, ना कहीं जाएगा, कुछ नहीं होने वाला। और बच्चे भी खुश रहेंगे, देख देख के इसको काम भी करते रहेंगे। मेरे बच्चों को तो बहुत पसंद आया ये। देखिए इसके ऊपर ढक्कन लगा के हिला के दिखाऊँगी मैं। तो देखिए जब भी बच्चे कलर करेंगे तो इसमें से उठाएँगे और इसी में रख देंगे। और अगर अलग अलग ज्योमेट्री में रखते, मैं पहले अलग अलग ज्योमेट्री में ही रखती थी तो बच्चे सब तरह के कलर निकाल के ज्योमेट्री गिरा के फैला के बैठ जाते हैं और सारे घर में फैला के रखते हैं। तो ये एक ही जगह अब इनके रहेंगे और जब भी उठाएँगे तो एक ही जगह रखे भी जाएँगे। तो कैसा लगा दोस्तों कमेंट ज़रूर करना। बाय दोस्तों, आपका दिन शुभ।